मैं डॉक्टर जी के द्विवेदी, सहायक आचार्य, शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज के ऑनलाइन क्लासेस में सभी दूरस्थ एवं मुक्त शिक्षार्थियों का स्वागत करता हूँ। आपको विदित ही है कि मैंने अपने पहले लेक्चर शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत इकाई एक के अंतर्गत शिक्षा का अर्थ, शिक्षा की परिभाषा, मनोविज्ञान का अर्थ, मनोविज्ञान के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य एवं उसके प्रकृति पर विस्तृत चर्चा की। इस इकाई के अंतर्गत उसके बचे हुए पार्ट शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, इस पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे। निसंदेह शिक्षा मनोविज्ञान के ज्ञान को प्राप्त करने से पूर्व शिक्षार्थियों के मन मस्तिष्क में शिक्षा क्या है, शिक्षा की परिभाषाएं क्या हैं, शिक्षा की विशेषताएं क्या हैं, इसके साथ ही साथ मनोविज्ञान क्या है, मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ क्या है, इसका इतिहास क्या है, इसकी प्रकृति क्या है, इसकी विशेषताएं क्या हैं, इनको समझने के पश्चात ही शिक्षा मनोविज्ञान क्या है इसके विषय में जानकारी यदि प्राप्त की जाए तो उसमें सरलता होती है। तो शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत आज मैं आपको उसके अर्थ, शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य, शिक्षा मनोविज्ञान के स्वरूप, शिक्षा मनोविज्ञान के कार्यक्षेत्र एवं शिक्षा मनोविज्ञान का क्या महत्व है शिक्षा के क्षेत्र में, इस पर चर्चा करेंगे। मेरा ये वीडियो लेक्चर निसंदेह दूरस्थ शिक्षार्थियों के लिए लाभप्रद तो होगा ही होगा। इसके साथ साथ परंपरागत विश्वविद्यालयों में जो शिक्षार्थी शिक्षा शास्त्र से PG कार्यक्रम कर रहे हैं उनके लिए लाभप्रद होगा। शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ के संबंध में हम कह सकते हैं, मनोविज्ञान की एक महत्वपूर्ण शाखा शिक्षा मनोविज्ञान है। पहली लाइन पर ही फोकस है कि मनोविज्ञान की एक महत्वपूर्ण शाखा शिक्षा मनोविज्ञान है। यदि इसको देखें, शिक्षा और मनोविज्ञान, इससे ही क्लियर है कि शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है, शिक्षा और मनोविज्ञान। इसका शाब्दिक अर्थ है शिक्षा संबंधी मनोविज्ञान। शिक्षा का संबंध मानव व्यवहार के परिमार्जन से होता है। शिक्षा हमेशा किसी भी मनुष्य के व्यवहार को परिमार्जित करती है। सीखने सिखाने की प्रक्रिया से उसके व्यवहार में निरंतर कुछ न कुछ परिवर्तन आते रहते हैं, जिसके कारण मानव के व्यवहार में अनेकों प्रकार के चेंजेज आते हैं। जबकि मनोविज्ञान इस ओर इशारा करता है कि मनोविज्ञान के अंतर्गत व्यवहार का अध्ययन होता है। मानव व्यवहार को उत्कृष्ट बनाने की दृष्टि से जब व्यवहार का अध्ययन किया जाता है तो अध्ययन की इस शाखा को शिक्षा मनोविज्ञान कहा जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षणिक परिस्थितियों में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। शैक्षिक समस्याओं का वैज्ञानिक ढंग से समाधान करने के लिए आधारभूत सिद्धांतों का प्रयोग करना ही शिक्षा मनोविज्ञान की विषय वस्तु है। शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत अनेकों प्रकार के सिद्धांत किए गए हैं, जिनको निसंदेह प्रयोग की कसौटी पर खरा उतारा गया है, क्योंकि इसमें वैज्ञानिकता का पुट समाहित होता है। शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ को समझने के उपरांत इसके कंसेप्ट को और भलीभांति साइकोलॉजिस्ट के द्वारा दिए गए डिफिनेशन के आधार से समझा जा सकता है। शिक्षा मनोविज्ञान की को परिभाषित करते हुए क्रो एंड क्रो महोदय ने कहा, शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन तथा व्याख्या करता है। आप कह सकते हैं कि व्यक्ति जन्म से वृद्धावस्था तक अनवरत सीखता रहता है। सीखने की कोई सीमा नहीं होती, सीखने की कोई उम्र नहीं होती।
सीखने वाला किसी से भी कहीं भी शिक्षा प्राप्त कर सकता है, क्योंकि शिक्षा पुस्तकीय शिक्षा के साथ-साथ अनुभव आधारित शिक्षा भी है। क्रो एंड क्रो के उपरांत स्किनर महोदय ने शिक्षा मनोविज्ञान के संबंध में कहा, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो शिक्षण तथा अधिगम से संबंधित होती है। शिक्षण तथा अनुभव अधिगम से संबंधित होती है। जबकि स्टीफन महोदय ने शिक्षा मनोविज्ञान के संदर्भ में परिभाषा दी, शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक विकास का क्रमबद्ध अध्ययन है। आप कह सकते हैं शिक्षा सीखने सिखाने की प्रक्रिया है जो मनुष्य के जीवन में अनवरत जीवन पर्यंत चलती रहती है। उपरोक्त परिभाषाओं के विवेचन के आधार पर या आप ये कह सकते हैं कि जो साइकोलॉजिस्ट ने भिन्न भिन्न प्रकार की अपनी परिभाषाएं दी हैं, उनके आधार पर निष्कर्ष स्वरूप कहा जा सकता है कि शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षार्थी की शैक्षिक पर्यावरण के प्रति अनुक्रियाओं के साथ ही शैक्षिक वातावरण में उत्पन्न समस्याओं और उनके समाधान का मनोवैज्ञानिक अध्ययन है। शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ एवं परिभाषा के पश्चात अब शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन के क्या उद्देश्य हैं, इस पर चर्चा करेंगे। शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य भी सामाजिक परिस्थितियों में व्यक्ति का उन्नयन करते हुए शिक्षा के निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है। कहा जा सकता है कि शिक्षा मनोविज्ञान का जो उद्देश्य है वो गोल ओरिएंटेड है। शिक्षा के कुछ गोल फिक्स कर दिए जाते हैं, शिक्षार्थी उनको प्राप्त करने का प्रयास करता है। शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य को स्किनर महोदय ने दो भागों में विभक्त किया है, शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य तथा शिक्षा मनोविज्ञान के विशिष्ट उद्देश्य। सर्वप्रथम हम शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य क्या हैं, इस पर जानकारी प्रदान करना चाहेंगे।
शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य के अंतर्गत बालक के व्यक्तित्व के विकास में सहायता देने वाले सिद्धांतों की खोज तथा तथ्यों का संग्रह करना है। दूसरे उद्देश्य के अंतर्गत शिक्षक को शिक्षण प्रशिक्षण कार्य में सहायता पहुंचाना, शिक्षण विधि एवं क्रियाकलापों में सुधार लाना। सामान्य उद्देश्य के अंतर्गत एक उद्देश्य यह भी हो सकता है कि शिक्षा के सांस्कृतिक तथा व्यावसायिक उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायता प्रदान करना। स्किनर महोदय के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के विशिष्ट उद्देश्य निम्नवत हैं। विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत पहले उद्देश्य के रूप में छात्र को अपनी योग्यता, क्षमता और शक्तियों को जानने में सहायता करना। दूसरे उद्देश्य के अंतर्गत शिक्षक को इस बात की जानकारी प्राप्त हो कि बालक किस सीमा तक सीखने की जानकारी रखता है, इसका ज्ञान होना चाहिए शिक्षक को पहले से। तीसरे उद्देश्य के रूप में बालक के प्रति भेदभाव रहित दृष्टिकोण का विकास करना। नेक्स्ट उद्देश्य, शिक्षा संबंधी समस्याओं पर मनोवैज्ञानिक विधि से चिंतन करने में सहायता करना। बालक के सर्वांगीण विकास के लिए उपयुक्त वातावरण एवं पाठ्यक्रम, शिक्षण विधि, शिक्षण सामग्री के चयन में मदद करना। कह सकते हैं कि बालक का सर्वांगीण विकास किस आधार पर कैसे किया जा सकता है, इसके लिए उपयुक्त वातावरण का होना आवश्यक है। बेहतर पाठ्यक्रम होने चाहिए, अच्छी शिक्षण विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए। शिक्षण सामग्री के माध्यम से यदि शिक्षार्थियों को शिक्षा दी जाए तो निसंदेह ज्ञानार्जन आसानी से अच्छे प्रकार से हो सकता है। तो इस उद्देश्य के माध्यम से इन चीज़ों को कैसे चयन किया जाए, इसमें मदद प्राप्त होती है। शिक्षण की समस्याओं का समाधान करने के लिए शिक्षा शास्त्रियों द्वारा तथा शोधकर्ताओं को अवसर तथा प्रेरणा प्रदान करना शिक्षा मनोविज्ञान के विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत इस पॉइंट को बेहतर स्थान प्राप्त है।
शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य एवं विशिष्ट उद्देश्य जो स्किनर महोदय द्वारा वर्गीकृत किया गया है, इसके अध्ययन के उपरांत अब मैं आपको शिक्षा मनोविज्ञान के स्वरूप के संबंध में जानकारी प्रदान करने का प्रयास करूंगा। जैसा कि पूर्व से ही आपको मालूम है, गत इकाई में ही आपको बताया गया कि मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक है। मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक है, निसंदेह शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति भी वैज्ञानिक ही होगी। शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन से स्पष्ट हो जाता है कि मनोविज्ञान के सिद्धांतों का प्रयोग शिक्षा के क्षेत्र में किया जाता है। मनोविज्ञान की सहायता से सीखने के नियम, ध्यान, थकान, स्मरण की विधियों, पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत, शिक्षण एवं शैक्षिक मूल्यांकन आदि के संबंध में वैज्ञानिक सिद्धांतों और नियमों का निरूपण किया जाता है। इस प्रकार अध्ययन अध्यापन की दृष्टि से मनोविज्ञान के समान ही शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक कही जा सकती है। क्लियर हुआ कि शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है, शिक्षा प्लस मनोविज्ञान। तो मनोविज्ञान की प्रकृति भी वैज्ञानिक थी, उसी प्रकार शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति भी वैज्ञानिक ही ही है। प्रकृति के पश्चात अब शिक्षा मनोविज्ञान की क्या विशेषताएं हैं, इस पर चर्चा करेंगे। शिक्षा मनोविज्ञान की परिभाषाओं जो विभिन्न विद्वानों के द्वारा दिए गए, मनोवैज्ञानिकों के द्वारा जो अन्य विवरण प्रस्तुत किए गए, उसके आधार पर मनोविज्ञान की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती हैं, उस पर प्रकाश डालने का प्रयास करूंगा। निसंदेह विशेषताओं के संदर्भ में हम कह सकते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान वह विज्ञान है शिशु अवस्था से प्रौढ़ावस्था तक सीखने वाले व्यक्तियों के व्यवहार में होने वाले परिवर्तन का गहन अध्ययन करता है। कह सकते हैं कि सीखने सिखाने की प्रक्रिया जो जीवन पर्यंत चलती हैं, तो सीखने सिखाने की इस प्रक्रिया में शैशवावस्था से प्रौढ़ावस्था तक या बाल्यकाल से प्रौढ़ावस्था तक या प्रारंभिक अवस्था से आगे की अवस्था में जो परिवर्तन होते हैं उसका अध्ययन किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत शैक्षिक वातावरण में किए गए व्यवहार का आकलन इस मनोविज्ञान का विषय वस्तु हो सकता है, इसकी ज़रूरत हो सकती है। हम कह सकते हैं शैक्षिक वातावरण में किए गए व्यवहार का आकलन शिक्षा मनोविज्ञान में किया जाता है। इसके साथ ही शैक्षिक वातावरण वह है जिसमें व्यक्ति अपने व्यवहार में परिवर्तन लाने का प्रयास करता है। इसके अलावा शिक्षा मनोविज्ञान को विज्ञान के अंतर्गत निहित किया गया है और इससे वस्तुनिष्ठ ज्ञान प्राप्त होते हैं। इसकी विधियां वैज्ञानिक प्रक्रम पर आधारित होती हैं, जिसमें शोध हो रहा हो या जिसमें शोध होने की संभावनाएं हों। इसके पश्चात प्रिय शिक्षार्थियों, मैं अब आपको शिक्षा मनोविज्ञान के क्या कार्य क्षेत्र हैं उसके विषय में चर्चा करूंगा। शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ एवं उद्देश्य से स्पष्ट है कि शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षार्थी, शिक्षक तथा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया पर केंद्रित है। आप कह सकते हैं कि यह ट्राइपोलर प्रोसेस है। केंद्र बिंदु में शिक्षार्थी है, अधिगम, शिक्षक, शिक्षार्थी। शिक्षा मनोविज्ञान के कार्यक्षेत्र के संबंध में स्किनर महोदय का मत है, शिक्षा मनोविज्ञान मानव व्यवहार का शैक्षणिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है। इसका संबंध उन मानव व्यवहारों और व्यक्तित्व के अध्ययन से है जिनका उत्थान, विकास और मार्ग प्रदर्शन शिक्षा की प्रक्रिया के द्वारा ही संभव है, या आप कह सकते हैं कि शिक्षा की प्रक्रिया के द्वारा ही होता है। शिक्षा मनोविज्ञान के कार्यक्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित बातें समाहित हैं। शिक्षा मनोविज्ञान के कार्य क्षेत्र के अंतर्गत सर्वप्रथम बालक का वंशाक्रम एवं वातावरण, इसके पश्चात बालक के विकास की अवस्थाएं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था की जो ये विभिन्न अवस्थाएं हैं, इसके अंतर्गत उसका अध्ययन किया जाता है। सीखने की प्रक्रिया, सीखने सिखाने की प्रक्रिया, इसको विभिन्न शैक्षिक मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग थ्योरी के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन, इसके अंतर्गत आपको पता ही है कि समाज में विभिन्न प्रकार के प्राणी वास करते हैं, उनके नेचर, उनकी सोच में भिन्नताएं होती हैं। इन भिन्नताओं को मनोवैज्ञानिक ढंग से कैसे समझाया जा सकता है, इस चैप्टर के अंतर्गत इसे सिखाने का प्रयास किया जा सकता है। इसके अलावा अभिप्रेरणा, बुद्धि, व्यक्तित्व, विशिष्ट बालक, विशिष्ट बालक के अंतर्गत आप जानते ही हैं, ऐसे बालक जो न केवल डिफरेंटली एबल हों, अपितु गिफ्टेड हों, प्रॉब्लमेटिक हों, क्रिएटिव हों, विजुअली इम्पेयर्ड हों, मेंटली इम्पेयर्ड हों या हियरिंग इम्पेयर्ड हों, इस प्रकार के शिक्षार्थियों की शिक्षा की व्यवस्था विशिष्ट शिक्षा के अंतर्गत विशिष्ट बालकों के निमित्त की जाती है। इसके अलावा शिक्षा मनोविज्ञान के कार्य क्षेत्र में मानसिक स्वास्थ्य, पाठ्यक्रम निर्माण एवं शिक्षण विधियां, शैक्षिक निर्देशन एवं परामर्श, शैक्षिक समस्याएं तथा मापन एवं मूल्यांकन को अध्ययन के विषय वस्तु के रूप में रखा गया है। शिक्षा मनोविज्ञान के कार्य क्षेत्र के पश्चात इस इकाई के अंतर्गत अब हम उसके अंतिम बिंदु पर चर्चा करेंगे। शिक्षा मनोविज्ञान का क्या महत्व है, शिक्षा मनोविज्ञान की शिक्षा में क्या प्रासंगिकता है, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन बालकों के लिए क्यों आवश्यक है। तो महत्व के अंतर्गत वर्तमान शिक्षा पद्धति बाल केंद्रित है। जो शिक्षा का ढांचा बनाया हुआ है बालकों को केंद्र में रखकर बनाया गया है। शिक्षा से जुड़ी समस्याओं का समाधान शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन से ही संभव है।
शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने में शिक्षा मनोविज्ञान महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। एक सफल अध्यापक बनने एवं बालकों को व्यापक दृष्टिकोण वाली शिक्षा देने के लिए आवश्यक है कि अध्यापकों को शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। अध्यापक किसी बालक को तभी शिक्षित कर सकता है, अध्यापक किसी बालक का ज्ञानवर्धन, उसका सर्वांगीण विकास तभी कर सकता है जब उसे बाल मनोविज्ञान का ज्ञान हो। इसलिए कहा जा सकता है कि बालकों को शिक्षा देने के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान होना अति आवश्यक है। इस संदर्भ में चार्ल्स ई स्किनर महोदय ने कहा, शिक्षा मनोविज्ञान को शिक्षक निर्माण की आधारशिला माना है। शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक को स्वयं के विषय में जानकारी प्रदान करता है। मनोविज्ञान एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से ही अध्यापक यह अंदाज़ा लगा सकता है कि मेरा लेवल क्या है, मेरा स्तर क्या है। दूसरे विशेषता के अंतर्गत या दूसरे महत्व के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक को शिक्षा के उद्देश्यों को समझने में सहायता प्रदान करता है। यदि कोई शिक्षक शिक्षा मनोविज्ञान को के उद्देश्य को सटीकता के साथ समझ लेता है तो निसंदेह वह बालक का शिक्षा के माध्यम से सर्वांगीण विकास कर सकता है। महत्व के संदर्भ में अगले बिंदु के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन के द्वारा शिक्षण प्रक्रिया में सुधार किया जा सकता है। नेक्स्ट महत्व के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा बालक के विकासात्मक पक्ष की विशेषताओं को सरलता से समझा जा सकता है। अगले इंपॉर्टेंस के रूप में शिक्षा मनोविज्ञान बालकों की रुचि एवं आवश्यकता के अनुसार पाठ्यक्रम रचना में शिक्षकों की मदद करता है। अगले महत्व के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षण सहायक सामग्री से बालकों को क्या लाभ है, इसकी जानकारी प्रदान करता है। डिफरेंट टीचिंग एड्स के माध्यम से बालक को कैसे शिक्षित किया जा सकता है, मनोयोग से वह उसमें लिप्त रहे, इसकी जानकारी शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक को प्रदान करता है। अगले महत्व के अंतर्गत समूह गत्यात्मकता की उपयोगिता के विषय में जानकारी शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा ही संभव है। शिक्षा मनोविज्ञान स्वयं की शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य संबंधी जानकारी उपलब्ध कराता है। शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक के मूल्यांकन की नवीन विधियों के प्रयोग से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराता है। शिक्षा मनोविज्ञान के महत्व के विषय में अंतिम बिंदु के रूप में शिक्षा मनोविज्ञान शोध कार्य हेतु भी शिक्षक एवं छात्र के लिए उपयोगी मार्गदर्शन प्रदान करता है। मेरे प्रिय शिक्षार्थियों, इस इकाई के माध्यम से मैंने आपको शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ, उद्देश्य, विशेषता, कार्यक्षेत्र एवं उसके महत्व के विषय में जानकारी प्रदान करने का प्रयास किया। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप इससे लाभान्वित हुए होंगे। फिर भी किसी भी असमंजस, गतिरोध या समस्या की स्थिति में उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के शिक्षा विद्या शाखा विभाग में मेरे से व्यक्तिशः संपर्क के माध्यम से या चैट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से आप अपनी समस्या का निदान प्राप्त करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय द्वारा अपने शिक्षार्थियों के लिए इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से शिक्षा प्रदान करने का एक प्रयोग किया जा रहा है, जिससे दूरस्थ शिक्षार्थी दूर कहीं भी रहते हुए शिक्षा को प्राप्त कर सके। इस लेक्चर के पूर्व मैंने इस इकाई के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ, उद्देश्य एवं महत्व पर प्रकाश डाला था। यदि आपको फिर भी कोई समस्या हो तो आप व्यक्तिगत संपर्क करके इसका निदान प्राप्त कर सकते हैं। आपने मुझे ध्यानपूर्वक सुना, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।